हेलो दोस्तों नमस्कार। आइए चलिए सीखते हैं gijar ka kanexan करना। गीजर में मुख्यतः कौन कौन से उपकरण लगे होते हैं आइए जानते हैं। पहला एलिमेंट लगा होता है जो एक हज़ार वाट से पच्चीस हज़ार वाट तक रहता है। एक हज़ार वाट से पच्चीस सौ वाट तक। और इसमें स्टैंड होता है टांगने के लिए, ड्रिल मशीन से दीवार को छेदा करके उसमें कसकर उल्टा करके टांग दिया जाता है। और एलिमेंट लगा होता है hiting alement एक हज़ार वाट से पच्चीस हज़ार वाट तक। उसके बाद थर्मोस्टेट होता है, ये कूलिंग को कंट्रोल करने का कार्य करता है। उसके बाद ग्रीन इंडिकेटर रहता है और रेड इंडिकेटर। रेड इंडिकेटर जलता है जब इसमें लाइट आ जाती है तो रेड इंडिकेटर जलता है, और जब हीटिंग चालू रहता है तो ग्रीन इंडिकेटर जलता है। और थर्मोस्टेट कूलिंग को कंट्रोल, हीटिंग को कंट्रोल करता है। उसके बाद ड्रम, ड्रम का ड्रम का कार्य पानी को स्टोर करता है। इंडिकेटर, इंडिकेटर दो इंडिकेटर होता है, एक रेड इंडिकेटर एक ग्रीन इंडिकेटर। आइए चलिए इसका कनेक्शन सीखते हैं। सर्वप्रथम न्यूट्रल में लीड के वायर, न्यूट्रल वायर को सभी उपकरण के एक एक पॉइंट में जोड़ेंगे। जैसे दो इंडिकेटर है और एक ये है hiting alement, तीनों में एक एक पॉइंट जोड़ देंगे न्यूट्रल का वायर। सबसे पहले इसमें जोड़ेंगे, उसके बाद इस इंडिकेटर में जोड़ेंगे, इसके बाद एलिमेंट के एक पॉइंट में जोड़ देंगे न्यूट्रल का वायर। अब ये न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया। उसके बाद अब फेस में लीड के फेस का कनेक्शन करेंगे। फेस का कनेक्शन सबसे पहले इंडिकेटर के दूसरे पॉइंट में जुड़ेगा और उससे दूसरे पॉइंट से आउट होके थर्मोस्टेट के एक पॉइंट में जुड़ेगा, पहले वाले पॉइंट में किसी में जोड़ देंगे, चाहे पहले में चाहे दूसरे में। और दूसरे से आउट करा के इंडिकेटर के एक पॉइंट में जुड़ेगा, दूसरे पॉइंट से आउट करा के इंडिकेटर में, उसके बाद इंडिकेटर से आउट करा के एलिमेंट के बचे हुए दूसरे पॉइंट में जुड़ जाएगा। इस तरह gijar ka kanexan होता है। हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह वीडियो देखने के लिए नमस्कार।